अस्सलाम वालेकुम, hi guys, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आप सबके साथ weekly skin care routine share करने वाली हूँ विद अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स। सारे प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे एंड अफोर्डेबल है, आपको ईज़िली ऑनलाइन एंड ऑफलाइन मिल जाएंगे। और जितने भी प्रोडक्ट्स हैं ना, it's for all skin types और रिज़ल्ट सबके काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो without wasting any time, let's get started. तो वीकली स्किन केयर रूटीन का सबसे पहला स्टेप होता है क्लिनज़र। इसमें आपने कोई अच्छा सा क्लिनज़र यूज़ करना है। इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगी सैयद गनी का goat milk face cleanser. Try कर लो, काफ़ी अफोर्डेबल है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसका जो टेक्सचर है ना, काफ़ी बटरी सा है, आपके फेस को काफ़ी अच्छे से क्लीन कर देता है एंड ग्लो भी प्रोवाइड करता है। And guys, it's for all skin type, आपको ये ऑनलाइन ऑफलाइन ईजिली मिल जाएगा। So guys, there is a difference between cleanser and face wash. Face wash हम डेली यूज़ करते हैं और क्लिनज़र हम वीक में सिर्फ दो दिन ही यूज़ करते हैं। अगर आप क्लिनज़र में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते तो आप घर पर अपना खुद भी क्लिनज़र बना सकते हो। इसके अलावा आप अपना फेस वॉश भी यूज़ कर सकते हो, it's all up to you. तो क्लिनज़र यूज़ करने से पहले भी मेक श्योर कि आपके हाथ साफ़ हो, अपने हाथ को साबुन से अच्छी तरह वॉश कर लो। उसके बाद आपने क्लिनज़र लगाना है। आप क्लिनज़र अपने फेस, हैंड, नेक, फीट्स कहीं पर भी लगा सकते हो और आपने अच्छी तरह से मसाज करनी है for thirty seconds. So cleanser को वॉश ऑफ करने के बाद आपने अपने फेस को ड्राई कर लेना है और उसके बाद सेकंड स्टेप होता है स्क्रबिंग। इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगी पॉन्ड्स का फेशियल स्क्रब। इस पे लिखा हुआ है कि ये डेली फेशियल स्क्रब है, लेकिन याद रखना कभी भी हम स्क्रबिंग डेली नहीं करते, वीक में सिर्फ दो दिन ही करते हैं। तो मेरे पास ये मिनी साइज़ में है and it's quite affordable as well. बिल्कुल जेंटल स्क्रब है, आपको कोई हार्श नहीं लगने वाला। It's for all skin type. Teenagers के लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो स्क्रबिंग से क्या होता है कि हमारे फेस के जो डेड स्किन सेल्स होती है ना, वो रिमूव हो जाती है, इसलिए आपने कोई भी स्टेप स्किप नहीं करना, ठीक है। स्क्रबिंग भी आपने बस थर्टी सेकंड्स करनी है, याद रखना ओवर स्क्रबिंग बिल्कुल भी नहीं करनी, उसके थोड़े नुकसान होते हैं, ठीक है। आपने कम टाइम के लिए करनी है और ज़ोर ज़ोर से नहीं रगड़ना, आराम आराम से स्क्रबिंग करनी है। थर्ड स्टेप होता है मास्क। मास्क में आप किसी भी किस्म का मास्क यूज़ कर सकते हो, आप घर पर ख़ुद बना सकते हो, आप कोई मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हो, it's all up to you. इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगी ये आर एम ऑर्गेनिक्स का ब्राइटनिंग टर्मरिक फेस मास्क, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स है। It's for all skin type. अगर आपको pigmentation, dark circles, dark spots, acne, acne scars, wrinkles, इन सब का इशू है, इन सबको कम करेगा। इसके अलावा ये आपको पाउडर फॉर्म में मिलेगा। ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है, which mean it's safe to use. Organic products काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, इनके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते, तो आप आराम से इनको यूज़ कर सकते हो। इसके इंग्रेडिएंट्स भी यहाँ पर मेंशन है। अगर आप ये ख़रीदना चाहते हो तो आप एक दफ़ा देख लेना कि आपको किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी तो नहीं है। एंड गाइस, इसको बनाना कैसे है अब इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आपने एक बाउल लेना है और उसमें टू टीस्पून डाल देने हैं इस मास्क के। अब इसको आपने लिक्विड खुद बनाना है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसको मिक्स करो रोज़ वाटर के साथ, अगर नॉर्मल स्किन है तो आप इसको मिक्स करो योगर्ट के साथ। मैं अभी योगर्ट ऐड कर रही हूँ, मुझे योगर्ट काफ़ी ज़्यादा पसंद है, फेस को बहुत अच्छा ग्लो मिल जाता है योगर्ट लगाने के बाद। एंड अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आपने इसमें ऐड करना है मिल्क। मैं one and half teaspoon add कर रही हूँ योगर्ट का। इसके बाद इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करना है और हमारा मास्क हो जाएगा रेडी। आप इस मास्क को अपने फेस, नेक, हैंड, फीट्स कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। It's hundred percent organic and safe to use. इसके रिजल्ट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, क्योंकि ये ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है तो रिज़ल्ट आने में थोड़ा टाइम लगता है।
एंड गाइस, इसी मास्क ने मेरी एक्नी कम की है। अगर आपने ख़रीदना है तो आपको ये आर एम ऑर्गेनिक्स के Instagram पेज से मिल जाएगा। मास्क आपने एटलीस्ट थर्टी मिनट्स तो अपने फेस पे लगा के रखना है। अगर आपके पास कम टाइम है तो आप पंद्रह मिनट लगा लो, ज़्यादा टाइम है तो थर्टी मिनट्स या फिर वन आवर के लिए लगा दो। मास्क को उतारने के बाद आपने अपने फेस पे लगाना है टोनर, जिसके लिए मैं आपको एक ही टोनर रिकमेंड करूँगी, which is rose water. Rose water is the best toner, it's for all skin type, it's affordable और इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। ये आपकी स्किन के रेडनेस को कम करेगा, आपके फेस के पी एच लेवल को मेंटेन रखेगा, आपके पोर्स को क्लीन रखेगा and what not. Rose water सूख जाए उसके बाद आपने लगाना है कोई भी अच्छा सा मॉइस्चराइज़र। ये मेरा फेवरेट मॉइस्चराइज़र है, it's Nivea soft. आप कोई भी अपना फेवरेट मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो। सो गाइज़, ये थी five step weekly skin care routine जो आपने एक हफ्ते में दो दिन ज़रूर फॉलो करनी है। ये सारे प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, इनकी प्राइस भी मैंने साथ साथ मेंशन कर दी है। अगर आपने कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Do not forget to like, subscribe and follow me on Instagram. अल्लाह हाफिज़।